आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मिरा नाम असे धान तक नहीं होते हैं, शटड़ी है क्यूपाइब को बहुत बहुत सुभागता है, आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, डॉक्टर हर गोबिंद खुराना के बारे में, हर गोबिंद खुराना जिनों ने revolutionize कर दिया, medical field को, physiology में इनको Nobel Prize मिला था, genetic information, इन्होंने खोज के निकाल दी थी, कि किस तरीके से genes को आसानी से study किया जा सकता है, भाईया जो आज genetic engineering हो रही है न, आज तो आप किसी भी company से artificial gene मगा सकते हैं, वो हर गोबिंद खुराना के वज़े से हुआ है, इनको Nobel Prize मिला थ और सबसे वड़ी बात यह है कि इनको हमारे देश ने भुला दिया, लेकिन पूरी दुनिया ने इनको बहुत सा रहा है, तो आज हम बात करेंगे हर गोबिंद खुराना, सिद्धान तगनी होतरी मेरी Facebook profile है, दोनों ही जगा प्रेचर की PDF ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं, दोस्तों, हिंदी में भी PDFs अवेलिबल हैं, आप Study IQ के ब्लॉक्स को विजिट करिए, वहाँ पे आपको सारी faculty की हिंदी में PDFs मिल जाएगी, हलाकि मैं भी अपने profile औ बहुत ही जाद important course है, अगर आप net exam की तैयारी commerce subject से करें, तो आप इस course को जरूर अवेल करिए, तो दोस्तों, ये एक बहुत ही बढ़िया list है, ये Nobel Prize winners की series शर्दी, ये especially जो भारत के हैं, भारत के जिनों जिनों ने Nobel Prize जीता है, उनकी biography को हम cover करेंगे, exam के लिए कितना जाद important है, ये आप समझी सकते हैं, अक्सर एक सवाल पूछ लिया जाता है, Nobel Prize से, तो सबसे पहले हमने biography देखी थी, रबेंदर नाथ टेगोर, रबेंदर नाथ टेगोर की literature में, 1913 में, इनको Nobel Prize मिला था, और part 1, part 2 में लिचर है, लाखो लाखो लोग देख चुके हैं, आब भी देख लिजे, सीवी रवन की फिर हमने biography study की थी, 1930 में इनको Nobel Prize मिला था, physics भाया, रवन, scattering, the रवन effect मैंने बहुत ही आसान तरीके से समझाया है, इस spectrography को इन्होंने पूरी तरीके से कैसे इसको study करना है, खोज निकाला था, Mother Teresa की हम biography review कर चुके हैं, एक partner lecture है दोस्तों, थोड़ा सा ये एक्चुली हर गोबिंद खुराना को उपर आना चाहिए था, बड़ कोई बात नहीं, हर गोबिंद खुराना की biography आज हम देखेंगे, हर गोबिंद खुराना को 1968 में physiology या फिर medicine की field में, medical की field में इनको Nobel Prize मिला था, उसके बाद कैलाज सत्यार्थी की biography हम अपना जो Nobel Prize है वो शेयर किया था, अच्छर दोस्तों, दो से तीन साइंटिस्ट काम करते हैं, और हमने एक trend देखा है, कि जाधा तर जो Nobel Prize दिये जाते हैं, इस साल के भी जो Nobel Prize दिये थे, पैसे आपका बता दो, इस साल जितने भी Nobel Prize जिन जिन को मिले हैं, उन सब को हमने ब बायग्राफी अगली होगी, और वी रामकृष्णन की बायग्राफी हम करेंगे, तो ये सिर्फ तीन रह गए हैं, बाकि ये भी सीरीज पूरी की पूरी खतम हो जाएगी, बहुत सारी सीरीज दोस्तों, वैसे हमने चलाई थी और हमने काफी कुछ सीखा, और अब वो समाप भी हो चुके है, जैसे प्राइम मिनिस्टर जो इंडिया, आजाद भारत के बाद जितने भी प्रधान मंतरी हुए थे, वैसे प्रधान मंतरी हासाद भारत के बाद ही हुए थे, तो उन सब की बायग्राफी हमने कवर कर ली है, और ये सीरीज खतम हो गई है, सिक्ख खुराना की बात करें, तो इनका जनम 9 जनवरी 1922 में हुआ था, ये most accepted date of birth है इनकी, ठीक है न, विवाद है इनका जनम कब हुआ था, लेकिन most accepted और जब documents को खंगाला जाता है, तो most accepted 9 जनवरी 1922 को इनका जनम हुआ था, और 9 नवेंबर 2011 में इनकी प्रित्यू ही थी, भारत इनको बहुत ज़्याद रत नहीं क्या है, पद्म भूशन भली धिया है, भारत रत इनको नहीं मिला है, हो सकता है, इसका reason ये भी, कि ये भारत में नहीं रहते थे, ये अमेरिकी नागरिक थे, आपको बता दू, भारत में जनमें थे, लेकिन अमेरिका चले गए, तो वहां ज़्यादा दुख होता है, कि हमारे देश में IIT का, IIT JEE का exam, दुनिया में toughest होता है, बहुत टाफ exam होता है, लेकिन उसके बावजूद, जब भी top 100 colleges की बात आती है, दुनिया में, हमारे IITs नहीं रहते हैं, ये जान के बहुत दुख होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा द पहले भारत में थे, ये भारत में इन्होंने पढ़ाई पूरी की, उसके बाद फिर ये British चले गए, England चले गए, फिर वहां से Switzerland चले गए, Switzerland में इन्होंने शादी भी कर ली, Switzerland से फिर अमेरिका चले गए, और finally अमेरिका में ही इन्होंने पूरी रिसर्च शुरू की, और 1968 मे और Holly के साथ, Marshall W. Nirenberg और Robert W. Holly के साथ और इन दोनोंने, मतलब यह पूरा एक coordinated work था, ठीक है, जो इन्होंने genetic code को खोज के निकाला, दोस्तों आज हम science के बारे में भी जानेंगे nucleotides क्या होते हैं, life क्या होती है DNA, RNA क्या होता है, यह सारी चीजे भी देखेंगे, बहुत important है, ठीक है ना, तो अगर हम हर गोबिंद खुराना की बात करें, तो Krishna Devi और गन्पत राय खुराना की आइनका जनम हुआ था, रायपूर, 36 घडवला रायपूर नहीं, पंजाब जिले में, जो इस समय पाकिस्तान में हैं, वहाँ पे इनका जनम हुआ था, एक हिंदू परिवार में जनम हुआ था, यह बताते हैं, कि इनके पिता जी पटवारी थे, ठीक है ना, British officer, office clerk थे, अब दोस्तों ऐसा है कि उस समय पैसा किसी के पास नहीं था, बहुत गरीबी थी भारत में, ठीक है ना, और जब British छोड़ के गए थे, तब तो जो हमारी GDP थी, वो तो माइनस में थी, जीरो भी नहीं, माइनस में चली गई थे, वो पुरा लूट के चले गए थे, तो यहाँ पे पढ़ाई का बहुत आभाओ था, इतना असान नहीं था, लेकिन उसके बावजूद, इनके माता पिता ने ये सुनिश्चित किया, कि इनके बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिले, जितना हो सके इनके बच्चों को पढ़ाया जाए, इनके पिता जी पटवारी थे, आपको बतातू कि जिस गाउं में रहते थे, वहाँ पे वो सौ लोगों का गाउं था, ठीक है न, वहाँ पे जब सौ लोग रहते थे, और सौ लोगों में सबसे पढ़ी लिकी फैमिली इनकी थी, पढ़ने लिखने में बहुत ही अच्छे थे, ये इसले इनको धेरो स्कॉलर्शिप में ली, और इनी स्कॉलर्शिप के बल पे इन्होंने अपनी पढ़ाई जो है वो पूरी की, शुरू में तो इनके, जो इनकी एजुकेशन थी, वो तो लोकल स्कॉल में हुई, और पहले चार साल तो ये पेड़ के नीचे पढ़ते थे, जी यहाँ, बिल्कुल गुरु कुल स्टाइल में, पहले के गुरु ऐसे ही तो करते थे न, पेड़ के नीचे बैठ जाते थे, और इस नेचर के साथ पढ़ाया जाता था, उनको काफे विद्वान भी होते थे, तो पहले चार साल ऐसे पढ़ाई की थी हर गोविंद खुराना ने जिन्होंने भारत का नाम रौशन किया उसके बाद मुल्तान में ये DAV High School चले गए दयानन अंगलो वर्नाकुलर High School वहाँ पे DAV बहुत इंपोर्टेंट स्कूल है देश भर में इसकी ब्रांचेस हैं वेस्ट पंजाब में है मुल्तान आपको ये भी पता है फिर ये पंजाब यूनिवसिटी में चले गए और बहुत ही अच्छे स्टूदेंट इनको बहुत स्कॉलर्शिप मिली थी इसकी टीचर्स इनसे बड़े ही खुश रहते थे बड़े ही शान्त थे ज्यादा बोलते नहीं थे गंभीर इंसान थे ठीक है ना उसके बाद 1943 में इन्होंने अपना B.Sc. कम्प्लीट किया और 1942 में इन्होंने अपना Master's कम्प्लीट किया ठीक है ना इन्होंने M.Sc. डिग्री 1945 और B.Sc. 1943 में ली आप M.Sc. B.Sc. M.Sc. के बाद क्या PhD उस समय पढ़ाई का जो स्तर था दोस्तों लोगों के पास खाना नहीं होता था खाने के लिए पढ़ाई तो छोड़ी दीजे तो उस समय अगर पढ़ाई किसी के पास अच्छी खासी डिगरी होती तो उसके बड़ी इज़त की जाती थी ठीक है ना और अगर बदकिस्मत यह है कि अगर किसी के पास बहुत अच्छी डिगरी होती थे वो भारत में रहता भी नहीं था, वो बाहरी चला जाता था, क्योंकि भारत में कुछ स्कोपी नहीं था, उसमय बिल्कुल भी स्कोप नहीं था, तो उसके बाद हर गोविंद खुराना चले गए British, higher education के लिए, क्योंकि इंडिया में तो कोई college खुले ही नहीं, अभी CV रमन तो काम कर रहे है न, ISE अभी बना कहा है, जब यहाँ पे scientific college खुलेंगे, engineering college खुलेंगे, तब उसके बाद भारत से भी खजाना निकलेगा, वैसे तो भारत से बहुत सारे खजाना निकले, और एक खजाना चले गए British, हम हर गोवन खुलाना की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे British चले गए, वहाँ पे इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई की, ठीक है न, अपनी PhD कंप्लीट किये, 1948 में इन्होंने अपनी PhD कंप्लीट की, देख सकते हैं न, दोस्तों, सिर्फ तीन साल में इन Technology देख रहे हैं, जो भी आप Technological Advancement गख रहे हैं, जो आपध आपकें हाँत में mobile याँद देख रहे हैंं कि हाइट डेवलप हो रहे हैं, मेडिकल साइन्स में बहुत कुछ डवलप हो रहा है, वो इसलिए हो रहा है, क्योंकि लोग Research कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे student हैं, जो प लेकिन प्रॉब्लम ही है कि भारत में एक बार PhD शुरू हो जाते तो खता भी नहीं होती है चलती ही जाती है इसको बिल्कुल रिफाइन करना पड़ेगा और PhD स्टूडेंट्स PhD फेलोस को अच्छी खासी फेलोशिप भी देनी पड़ेगी हमारे या पर यह दिक्कत है जो PhD करत जाने बाहर जाते जाएंगे याद रखिएगा बाहर जाएंगे वो और फिर वहीं के लिए काम करेंगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए तो इन्हों ने अपनी PhD तीन साल में कंप्लीट की बहुत ही कम टाइम में देख सकते हैं कितने ब्रिलियंट है उसके बाद दोस्तो भारत आये भारत में इनको जादा काम नहीं मिला कुछ नहीं था उसमें वापस इंग्लेंड चले गए इंग्लेंड में वहाँ पे इन्होंने काम शुरू कर दिया न्यूक्लियो टाइट्स में क्योंकि इनकी पूरी एजुकेशन फिजियोलोजी से हु इनको शोध वृद्धी भी मिली ठीक है ना फेलोशिप मिली भारत की तरफ से तो चले गए यह जियूरिक्ष वहाँ से वहाँ पे इनकी मुलाकात हुई दोस्तों एश सेबलर से एश सेबलर जोंकि इनकी पत्नी भी बनी यह सांसद की बेटी थी और खुद भी एक साइंट मुश्किल होती है वैसे मैं बताना चाहता हूँ कि अगर साइंस में इंटरेस्ट ना हो तो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए साइंस मत लीजे क्योंकि साइंस टफ होती है पढ़ेंगे तो सब कुछ आसान होता है उसके बाद 1960 में इन्जाइम रिसर्च इंस्टिट्यू यहां पर इनकी जो DNA में पूरी स्टडी थी ठीक है वो स्टार्ट होगी DNA और RNA की स्टडी वो स्टार्ट हो गई अब उसके बाद अमेरिका चले गई है इनको नागरिता दे दी तो एक US citizen हो गए इसलिए इंडियन अमेरिकन साइन्टिस रंड को बोला जाता है 1970 में इनको यह Massachusetts चले गए मतलब Massachusetts in the sense की Massachusetts MIT में Massachusetts Institute of Technology में यह प्रोफेसर हो गए और वहां पर यह पढ़ाने लगे और 2007 में इनका रेटायर्मेंट हुआ MIT से समझ में आ गया कोई दिक्कत नहीं तो यह इनका academic करियर था अब दोस्तों हम Nobel Prize पे आते हैं इनको Nobel Prize मिला 1968 दिसंबर 1968 इन्होंने क्या काम किया था oligonucleotide को इन्होंने खोजा था chemically synthesized किया था अब यह क्या होते हैं अब हम science को समझेंगे बहुत important चीज़े बताने वाला हुँ दोस्तों संक्षेप में बताऊंगा तो बहुत जादा important है देखिए दोस्तों यह life है हम जिन्दगी जी रहे हैं आपको भी पता है लेकिन यह जिन्दगी कैसे आई है यह life बनी कैसे है यह बनी है atom से molecule से सबसे पहले अगर biology की बात करें हम physics की बात नहीं करेंगे वैसे तो सब कुछ atom electron proton है अगर हम बात करते है biology की तो सबसे पहले आता है cells ठीक है fundamental unit of life हो और फिर organisms हम बनते हैं तो cell से हम एक पूरी body structure जो है वो तयार हो जाता है अब दोस्तो body structure तयार हो गया जिन्दगी आपको मिल गई लेकिन जिन्दगी के चार essential component होते है life के चार essential component होते है ठीक है पहला होता है nucleotide यार रखेगा दोस्तों तो कि मैं अच्छे से लिख देता आप चाहें तो लिख सकते हैं इसको पहला होता है nucleotide ठीक है nucleotide के अंदर आता है DNA और RNA और DNA बहुत ज़्यादा important होता है क्योंकि जिन्दगी को life को आपकी personality को ये DNA और RNA determine करते हैं दूसरा होता है carbohydrate बहुत ज़्यादा important होता है दोस्तों ठीक है तीसरा होता है जो हर कोई किसी को वो चाहिए बले ही उससे कुछ हो ना हो लेकिन उससे बहुत कुछ होता है लेकिन शर्त यह है कि आप कुछ गलत मतले लिजेगा हम बात कर रहे हैं protein की protein मगालिया वार से protein और बहुत सारे muscle blaze के protein ताकि body बने protein building blocks होते हैं दोस्तों ये जिन्दगी के building blocks होते हैं इसी स drugs ले रहे हैं आज ही इसी वक्त छोड़ दीजे बरबाद हो जाएगी जिन्दगी भी और body भी protein ले लिजे protein में कोई दिक्कत नहीं है और चौथा lipids ये चार चीजे होती हैं हम बात करेंगे nucleotide के और इनका जो पूरा काम है वो nucleotide पे ही था DNA और आनने की अभी हम बात करेंगे ये DNA का पूरा structure है ठीक है अच्छे से समझाओंगा आपको और एक चीज ये तीनों भी बहुत ज़ादा important है carbohydrate protein lipids फिलाल अभी हम DNA पे आते हैं अ अब दोस्तों अभी हम बाता है कि सबसे पहला essential element क्या होता है nucleic acid nucleic acid क्या होता है देखिए दोस्तों nucleic acid are the polymers essential for life ये polymers होता है polymer क्या होता है polymer को समझ ले के लिए monomer समझना पड़ेगा monomer को समझ ले क्या hydrocarbon समझना पड़ेगा इस दुनिया में हर चीज hydrocarbon है दोस्तों जो living organisms ह अगर chemistry की बात करें तो वो दो में डिवाइड है organic और organic और organic मतलब जिसमें life है ठीक है जो organs है जहां से सब कुछ organisms develop होते हैं तो अगर organisms या किसी को जिंदगी मिल रही है तो उसमें होते है hydrocarbon जिसको organic chemistry बोला जाता है hydrocarbon मतलब hydrogen और carbon CH CH3 CH4 methane ethane इसको कहते है hydrocarbon अब अगर इन molecules की single chain है धेर सारे CH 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 लगाते जाएए और एक chain बनाईए ठीक है ना ठीक है जैसे school में होती ना एक पंगतियां वैसे एक chain बनाईए अगर इस तरीका है तो इसको कहते है monomers और अगर धेर सारी पंगतियां है मतलब बहुत सारे monomers आ गए हैं तो इसको कहते हैं polymer तो DNA और RNA polymers होते हैं जो organic substance होते हैं जो amino acids होते हैं जो hydrocarbons होते हैं जो monomers होते हैं तो यह एकटा होते हैं और polymers बनाते हैं ठीक है ना अब यह nucleotides जो हैं यह तीन चीजों से बने होते हैं आपको याद रटना है सबसे पहले तो दोस्तों carbon atoms carbon atoms से बने होते हैं यह पहली चीज़ दूसरा phosphate sugar यह दोस्तों exam में बहुत पूछा जाता है phosphate sugar और तीसरा सबसे important nitrogenous base तो यह मिलके nucleotides बनाते हैं nucleotides मतलब DNA और RNA यह समझ में आया आपको बहुत बढ़िया समझ में आ गया अब दोस्तों DNA और RNA पे आते हैं दो तरीके के nucleotides होते हैं DNA Deoxyribonucleic Acid और एक आयने Ribose Nucleic Acid मतलब क्या है कि अगर sugar Ribose है मतलब Ribose Polymer है तो जो Polymer बनेगा वो RNA बनेगा मतलब अगर जो sugar है वो Ribose है Ribose मतलब Carbohydrate अगर chain में Carbohydrate लगा है तो वो होता है आपका RNA और अगर Deoxyribon लगा है दो Oxygen Group लगे हैं ठीक है तो उसको कहते हैं DNA तो यह Basic Difference है वैसे तीन और डिफरेंस है वो भी आपको बताना चाहूंगा सबसे पहले तो दोस्तों अगर DNA और RNA की बात करें तो तीन इसके Point of Difference है ठीक है DNA Double Stranded होता है आप देख सकते हैं कि यह देखिए यह इस तरीके का Double Stranded Helical Structure है यह एक Chain है पूरी की पूरी RNA Double Stranded नहीं होता है RNA Single Stranded होता है ठीक है ना तो RNA की Change जो होती है वो Short होती है दूसरी चीज़ अभी मैंने बता है Sugar जो होती है वो Ribose होती है RNA में Ribose होती है Ribose मतलब Carbohydrate और DNA में Deoxy Ribose होती है ठीक है और यह जो आप Chain देख रहे है यह सब Amino Acids की बनी हुई है Amino Acid मतलब Nitrogen और Hydrogen ठीक है ना अभी मैंने आपको बता है ना कि जो Nucleotide से वो किस चीज़ के बने होते हैं समझ गए कोई प्रॉब्लम नहीं है और तीस DNA में होते हैं Adenine, Cytocine, Uanine और Thymine यह चार Bases होते हैं Nitrogenous Bases ठीक है ना तो यह DNA और RNA में Basic फर्क होता है आप DNA और RNA होते क्या है भाईया Genetic Information आप जो हैं आपकी जो भी Properties है वो क्यों है क्यों कि आपके पिता जी ऐसे थे आपकी माता जी ऐसे थी आपके पिता जी आपके मात जी की वज़े से आपका जन्म हुआ तो आप जो भी कर रहे हैं जो आपका Nature है जिस तरीके से आपका Body Structure है वो आपके पिता जी और आपके माता जी की देन है उन्हीं दोनों का Combination है उन्हीं दोनों के Genes से तो आप बने है न तो आपके अंदर Genetic Information है कहां से आई है आपके प कोई भी बिमारी है कुछ भी है तो हम इसको study करके अच्छे से पता लगा सकते हैं समझ रहे ना तो यह बहुत जादा important होता है RNA भी दोस्तों तीन तरीके के होते हैं messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA, protein synthesis में का बहुत काम होता है फिलाल अभी हम उतना deep में नहीं जाएंगे actually problem यह होती कि एक बार मुझे science मिल जाती है तो मैं पता नहीं फिर कितना लंबा lecture लिलूँ अभी मैं इसमें हम नहीं जाएंगे ठीक है ना अभी आप इतना ही समझिए कि DNA और RNA क्या होती है इन सब में genetic information होती है किस तरीके के organism से की growth होगी कैसे वो reproduce करेगा क्या क्या उसमें qualities है वो सब DNA को आप study कर लीजे सब कुछ मिल जाएगा तो यहां पर इस DNA को अच्छे से study किया हर गोबिंद खुराना ने और इन्होंने oligonucleotides खोच के निकाल दिये oligonucleotides क्या होता है short RNA और DNA होते हैं ठीक है ना इनका बहुती छोटा structure होता है इसको कहते हैं oligonucleotides basically दोस्तों इसमें sequencing होती है ठीक है DNA इसमें बहुत अर्वो खर्वो की sequence होता है ठीक है हर molecule एक sequence में होता है तो इसको code किया जाता है ठीक है ना और जरा सी भी अगर sequencing गलत हो जाए समझ लिजे करोडों में अगर एक भी sequence गलत हुआ तो आपका पूरा body structure ही बरबाद हो जाएगा तो देख सकते हैं युनिवर्स की creation कितनी जबर्दस्त है तो coding होता है उसी coding को आसान किया था हर गोविंद खुराना ने oligonucleotides बनाने के लिए बनाया था तो आप company को phone लगाए वो artificial gene आपको भेज देगी पैसे अच्छे कासे लगते हैं तो इस तरीके की condition हो गई है अगर आपको किसी star का gene चाहिए अगर आपको मान लीजे शारुखान का gene चाहिए तो सीधा phone लगाए कि मुझे शारुखान की genetic information चाहिए तो वहां से वो आ जोग मार रहा था दोस्तों seriously मतले लीजेगा यह सब एक जोग था ठीक है लेकिन company से आप मगा सकते हैं यह सच बात है ठीक है तो यह चीज है अब जो इन्होंने oligonucleotide खोचके निकाला यह बहुत जादा लाब देती है कैसे genetic engineering genes को कैसे समझना है genetic engineering में इसके application बहुत है genetic engineering स से दोस्तों को बहुत कुछ पता चलता है हमको पता चलता है कि किस तरीके से हम जो बिमारिया होती है उनको ठीक कर सकते हैं ठीक है कुछ ऐसी बिमारिया होती ना जो हमारे पिता जी या हमारे खांदान वे चल रही होती है वो चलती आती है फिर ट्रांसफर होती जाती है ठी हम यह कि अभी बहुत सारे cloning start हो चुके, यह सही नहीं है, ठीक है, किसी दिन हम और बात करेंगे, क्यों यह सही नहीं है, तो cloning कर सकते हैं, जैसे मालीजे आपके, बिल्कुल as it is duplicate इंसान को बना सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही काम करेगा, जैसे आप काम करते हैं, तो बहुत सारे इसके application से दोस्तों, तो यह काम किया था, हर गोबिंध खुराना ने, इसलिए इनको इतना महान बोला जाता है, और इनको धेर एवार्ड मिले दोस्तों, और सबसे बड़ा तो Nobel Prize है, हर गोबिंध खुराना 2007 में Massachusetts से रिटायर हुए, और 89 साल के उमर में, 9 नवेंबर 2011 में उनका नेधन हो गया था, भारत ने तो भुला दिया दोस्तों, लेकिन इनको बाहर बहुत recognition मिला है, अमेरिका और इंगलेंड ने इनको काफी honor किया है, तो यह लेचर था दोस्तों, हर गोबिंध खुराना पे, Nobel Prize ऐसा ही होता है, दोस्तों, अगर किसी भी Nobel Laureate पे मैं लेचर लेता हूँ, तो मैं यह बताता हूँ कि इसको Nobel Prize मिला, क्योंकि यह जादा जानना जरूरी है, क्योंने ऐसा, क्या क्या आई होप, आपको पसंद आया होगा, इसको जरूर शेयर करिए, खुछ नहीं पढ़ते हैं, देसे सिद्धान तक नहीं होता ही, signing off, आशा करता ह जो आई हमाग धना जरूरी हुष समय होता है, क्योंने जाम है, एक बादे दो करे शथधाना जरूरी है, क्योंते हाय सकते हैं, क्योंने उत्सक्रावे नहीं होता हैं, देसे सिद्धा मिला कर